हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल TargetTeacherJob में और target UP TET C TET app में। तो दोस्तों आज हम पढ़ेंगे डीएलएड फोर्थ सेमेस्टर का सामाजिक अध्ययन विषय और ये है आपका क्लास नंबर टेन। तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग पढ़ रहे हैं आज अध्याय नंबर दो के अंतर्गत पढ़ेंगे सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो दोस्तों यहाँ पर अध्याय नंबर दो है जिसका नाम है राष्ट्रीय आंदोलन एवं पूर्ण स्वतंत्रता की मांग। तो दोस्तों इसके अंतर्गत हम लोग पढ़ चुके हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना, जिसमें हम लोगों ने देखा था कि अंग्रेज रिटायर्ड अधिकारी ए ओ ह्यूम ने इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी ईस्वी को की थी और ये की थी उन्होंने बम्बई में, यानी कि कांग्रेस की स्थापना कहाँ की गई थी? बम्बई में गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज के भवन में। और दोस्तों उसके बाद हमने देखा था कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो प्रथम अधिवेशन हुआ था उसकी अध्यक्षता की थी व्योमेश चंद्र बनर्जी ने और इसमें टोटल बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। हम लोग एक बार फास्ट रिवीजन कर रहे हैं जितना भी हम लोगों ने टोटल अध्याय नंबर दो के अंतर्गत अब तक पढ़ा है। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो दोस्तों यहाँ पर हमने देखा कि इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ पचासी ईस्वी में। तो दोस्तों बंग भंग आंदोलन के अंतर्गत हम लोगों ने देखा था कि उन्नीस सोलह अक्टूबर 1905 ईस्वी में बंगाल विभाजन की घोषणा कर दी जाती है। किसके द्वारा? लॉर्ड कर्जन के द्वारा। और दोस्तों उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा था रॉलेट एक्ट, जिसमें रॉलेट एक्ट 18 मार्च 1919 ईस्वी को लागू किया गया था और भारत में क्रांतिकारियों के प्रभाव को समाप्त करने तथा राष्ट्रीय भावना को कुचलने के लिए ब्रिटिश सरकार के न्यायाधीश सर सिडनी रॉलेट की अध्यक्षता में ही ये कमेटी नियुक्त की गई थी और इसी कमेटी के माध्यम से जो कानून पास हुआ था उसे रोलेट एक्ट के नाम से जाना जाता है, जिसे दोस्तों काला कानून भी कहते हैं और महात्मा गांधी ने इसी को काला कानून कहा था। और दोस्तों यहाँ पर इसके बाद हम लोगों ने देखा था कि जो ये रोलेट एक्ट था इसी को ही बिना अपील, बिना वकील और बिना दलील का कानून कहा गया। और दोस्तों इसी एक्ट के तहत ही डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू और सत्यपाल जी को संदेह के घेरे में लेकर के ही अंग्रेजों द्वारा अरेस्ट कर लिया जाता है। और उसके बाद दोस्तों हम लोगों ने देखा था कि जलियांवाला बाग में जनसभा होती है किस दिन? बैसाखी के दिन तेरह अप्रैल 1919 को, जिसके बाद जो जनरल डायर रहता है वो निहत्थे जो भी भारतीय जनसभा कर रहे थे उन पर गोलियां चला देता है। और उसके बाद इसके विरोध में गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर अपनी नाइटहुड की उपाधि को भी वापस कर देते हैं।
और इसके बाद हम लोगों ने पढ़ा था खिलाफत आंदोलन। खिलाफत आंदोलन के बाद हम लोगों ने देखा था मोपला विद्रोह, जो कि दक्षिण भारत से संबंधित था, जो कि यहाँ पर क्या था कि मोपला जो मुस्लिम निर्धन किसान थे, इनके ऊपर जो नंबूदरी जमींदार थे और साहूकार वर्ग था, ये लोग शोषण कर रहे थे और इसी शोषण का विरोध करते हैं मोपला निर्धन मुस्लिम लोग। और उसके बाद दोस्तों हम लोग पढ़े थे असहयोग आंदोलन। असहयोग आंदोलन गांधी जी ने रॉलेट एक्ट, जलियांवाला बाग हत्याकांड और खिलाफत आंदोलन के उत्तर के रूप में 1 अगस्त 1920 ईस्वी को असहयोग आंदोलन गांधी जी ने शुरू किया था। और दोस्तों गांधी जी ने अंग्रेजी सरकार को शैतान भी कहा है और उन्होंने ये भी कहा था कि जो अंग्रेज है उनके साथ सहयोग संभव नहीं है। तो ये सारी चीज़ें हम लोगों ने पढ़ी थी डिटेल से। और दोस्तों उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा था चौरी चौरा कांड, जिसमें हम लोगों ने देखा था कि 5 फरवरी 1922 को गोरखपुर जिले के चौरी चौरा नामक एक छोटे से गांव में एक घटना होती है, जिसमें प्रदर्शनकारी जो कि भारतीय क्रांतिकारी थे वो 22 पुलिसकर्मियों को थाने में ही जला देते हैं, जिसके बाद असहयोग आंदोलन जो कि गांधी जी के द्वारा चलाया जाता है, इसी घटना से आहत होकर के गांधी जी असहयोग आंदोलन वापस ले लेते हैं। और दोस्तों उसके बाद जो राष्ट्रवादी नेता थे वो सी आर दास, मोतीलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस और पंडित जवाहरलाल नेहरू, ये सब भी गांधी जी के विरोधी हो जाते हैं एक तरह से। उनकी इस उनके इस स्टेप से वो सहमत नहीं थे कि क्यों उन्होंने असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया था। ये सारी चीज़ें हम लोगों ने देखी थी। उसके बाद हम लोगों ने देखा था काकोरी कांड, जो कि दोस्तों भारतीय क्रांतिकारियों के द्वारा बुनी गई एक रणनीति थी, जिसके तहत जिसके प्रमुख जो नेता थे वो थे राम प्रसाद बिस्मिल जी। उन, उन्हीं के नेतृत्व में ही एक योजना बनाई जाती है जो जिसको जिसके द्वारा जो पैसेंजर ट्रेन थी जिसका नाम था आठ down Saharanpur Lucknow passenger train, और इसके चेन को खींच करके पंडित राम प्रसाद बिस्मिल के नेतृत्व में अशफाक उल्ला खां, पंडित चंद्रशेखर आज़ाद और इनके छह सहयोगी और इनके छह सहयोगियों के द्वारा ट्रेन को लूट लिया जाता है। और जिसके परिणाम स्वरूप राजेंद्र लाहिड़ी, पंडित राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला खां तथा ठाकुर रोशन सिंह को मृत्युदंड यानी कि फांसी की सजा सुनाई जाती है। ये सारी चीज़ें दोस्तों हम लोगों ने देखी थी डिटेल में। उसके बाद हम लोगों ने देखा देखा था कि स्वराज दल पार्टी दोस्तों 1921 ईस्वी में जब महात्मा गांधी द्वारा असहयोग आंदोलन को बंद कर दिया जाता है, यानी कि जब चौरी चौरा कांड होता है तो उससे आहत होकर के गांधी जी असहयोग आंदोलन को वापस ले लेते हैं, यानी कि असहयोग आंदोलन जो होता है वो बंद कर दिया जाता है। तो उसके बाद देशबंधु चितरंजन दास और पंडित जवाहरलाल और पंडित मोतीलाल नेहरू के द्वारा स्वराज दल की स्थापना की जाती है और इस स्वराज पार्टी जो कि भारतीयों के लिए अधिक से अधिक स्वशासन तथा राजनीतिक स्वतंत्रता की प्राप्ति के लिए कार्य करती है, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने देखी थी। उसके बाद देखा था साइमन कमीशन, जो जिसका विरोध दोस्तों पूरे दोस्तों उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा था साइमन कमीशन, जिसमें साइमन कमीशन की नियुक्ति ब्रिटिश प्रधानमंत्री ने सर जॉन साइमन के नेतृत्व में की गई थी और इस कमीशन में सात सदस्य थे जो सभी ब्रिटेन के संसद के द्वारा मनोनीत किए गए थे। और साइमन कमीशन की घोषणा 8 नवंबर 1927 ईस्वी को हुई थी। ये सारी चीज़ें हम लोगों ने डिटेल से देखी थी। और जो भी भाई बहन ये सारी वीडियोस नहीं देखे हैं उनके लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जा करके प्लेलिस्ट के माध्यम से सारी वीडियोस देख लीजिए, तभी आपको पूरी जो हिस्ट्री हम लोग पढ़ रहे हैं मॉडर्न हिस्ट्री, ये सारी चीज़ें आपको समझ में आएंगी। और आज दोस्तों हम लोग पढ़ेंगे सविनय अवज्ञा आंदोलन। क्लियर? तो दोस्तों सविनय अवज्ञा आंदोलन ब्रिटिश साम्राज्यवाद के विरुद्ध भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा चलाए गए जन आंदोलन में से एक था। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे जो सविनय अवज्ञा आंदोलन था वे ये ब्रिटिश साम्राज्य के विरुद्ध यानी कि अंग्रेजों के विरुद्ध चलाया गया एक राष्ट्र, ये चलाया गया, ये कांग्रेस राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा चलाया गया एक जन आंदोलन था, एक लोगों के द्वारा चलाया गया आंदोलन था। और इस जो लोग थे वो कौन थे? वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सदस्य थे। और दोस्तों उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी तक भारत को ब्रिटेन के इरादे पर शक होने लगा कि वह औपनिवेशिक स्वराज प्रदान करने की अपनी घोषणा पर अमल करेगा कि नहीं करेगा। तो दोस्तों अब भारतीय जो थे उन्हें ये धीरे-धीरे समझ में आने लगा था कि जो अंग्रेज करते हैं, जो अंग्रेज, जो भी अंग्रेज, अंग्रेजी सरकार कहती है वो करती नहीं है। तो इसलिए उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में जो भी उनके इरादे थे वो धीरे-धीरे भारतीय जनता के समक्ष साफ प्रस्तुत होने लगे थे कि क्या वो लोग चाहते हैं और वो क्या कहते हैं और क्या करते हैं, उनके कथनी और करनी में अंतर है, ये सारी चीज़ें जान चुके थे। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखें यहाँ पर हम देखें, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में घोषणा कर दी थी कि उनका लक्ष्य भारत के लिए पूर्ण स्वाधीनता प्राप्त करना है। गांधी जी ने अपनी इस मांग पर जोर देने के लिए 6 अप्रैल 1930 ईस्वी को सविनय अवज्ञा आंदोलन छेड़ा। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करें तो जो अंग्रेज थे उनकी जो अपनी घोषणा थी कि वह भारत के लिए पूर्ण स्वाधीनता प्राप्त करना है। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करें तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने लाहौर अधिवेशन में अपनी ये घोषणा कर दी थी कि चूंकि भारत, जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी ये भारत की बहुत ही मजबूत हम कह सकते हैं पार्टी थी, जिसके माध्यम से एक राजनीतिक पार्टी थी जिसके माध्यम से देश में आज़ादी मिल सकती थी। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करें, गांधी जी ने भी अपने मांग पर जोर देने के लिए 6 अप्रैल 1930 ईस्वी को सविनय अवज्ञा आंदोलन छेड़ दिया। दोस्तों यहाँ पर देखिए, चाहे वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस हो या फिर बात करें गांधी जी, तो गांधी जी और ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस दोनों ने ही मिलकर के देश की स्वतंत्रता के लिए एकजुट हो गए थे। यहाँ पर देखें, और गांधी जी ने अपने माध्यम से सविनय अवज्ञा आंदोलन चलाया। और दोस्तों जिसका उद्देश्य कुछ विशिष्ट प्रकार के गैर कानूनी कार्य सामूहिक रूप से करके ब्रिटिश सरकार को झुका देना था। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करें, सविनय अवज्ञा आंदोलन के माध्यम से गांधी जी और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो भी सदस्य थे ये सारे लोग मिलकर के अब एक ऐसा कुछ विशिष्ट कार्य करना चाहते थे और वो गैर कानूनी कार्य अंग्रेजों की नज़र में था, लेकिन देशवासियों की नज़र में वो बिल्कुल सही कार्य था। तो उस समय अंग्रेजों की नज़र में गैर कानूनी कार्य कर करके वो सामूहिक रूप से ब्रिटिश सरकार को झुकाना चाहते थे, जैसा कि नमक कानून का उल्लंघन कर स्वयं ही नमक बनाया जाना तथा समस्त विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करते हुए उन्हें जला दिया जाना। और दोस्तों यहाँ पर हम देखें, जो अंग्रेजी सरकार थी उनके विरुद्ध जाकर के कानून बनाना बहुत बड़ी बात थी उसमें, चूँकि दोस्तों पूरे देश पर अंग्रेजी शासन था तो अंग्रेजों का जो नमक का कानून था उसको तोड़ करके गांधी जी ने नमक कानून का उल्लंघन किया। और साथ ही दोस्तों जो भी विदेशी वस्तुएं थी उसका साइमन कमीशन, इसके पहले जब हम लोग पढ़ रहे थे उसमें हमने देखा था कि विदेशी जो वस्तुएं थी उनका बहिष्कार किया गया था, यानी कि जो भी विदेश यानी कि अंग्रेजों के माध्यम से जो भी वस्तुएं लाई गई थी अपने देश में बिक्री के लिए उसका भी हमारे देश के लोगों ने बहिष्कार किया, चाहे वो उद्योग धंधे से संबंधित हो या फिर कपड़े से संबंधित हो, ये सारी चीज़ों पर भारतीय लोगों ने बहिष्कार किया। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करें कानून तोड़ने की नीति एक बार हम देख लेते हैं दोस्तों। कानून तोड़ने की नीति अगर आपसे पूछे या फिर दांडी यात्रा पूछे गांधी जी की, तो दोनों एक ही बात है, इसलिए हमने, मुझे ये इंपॉर्टेंट लगा, इसलिए मैंने यहाँ पे आप लोग के लिए रखा। तो दोस्तों कानूनों को जानबूझकर तोड़ने की इस नीति का कार्यान्वयन औपचारिक रूप से उस समय हुआ जब 12 मार्च सन 1930 ईस्वी को उनकी ऐतिहासिक दांडी यात्रा साबरमती आश्रम से 79 अनुयायियों के साथ आरंभ हुई थी। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, अनौपचारिक रूप से तो बहुत सारे कानून अंग्रेजों के तोड़े जा रहे थे जहाँ पे कोई प्रत्यक्ष रूप से सामने नहीं आ रहा था, लेकिन अगर औपचारिक रूप से पूछे तो गांधी जी ने 12 मार्च 1930 ईस्वी को एक ऐतिहासिक दांडी यात्रा शुरू की, जहां पर उनके साथ 79 लोगों ने पार्टिसिपेट किया, यानी कि उनके साथ उनके फॉलोअर बन के रहे। और दोस्तों यहाँ पर वो दांडी यात्रा यानी कि साबरमती आश्रम से उन्यासी अनुयायियों के साथ आरंभ किए अपनी इस यात्रा को। और गांधी जी ने 5 अप्रैल को समुद्र तट पर स्थित दांडी नामक स्थान पर पहुंचकर 6 अप्रैल को नमक का कानून तोड़ दिया। तो दोस्तों इस तरह से गांधी जी 6 अप्रैल को दांडी नामक स्थान पर पहुंचे। साबरमती से कहाँ पहुंचे वो? दांडी नामक स्थान पर, और वहां पर पहुंचकर उन्होंने नमक कानून को तोड़ा, यानी कि स्वयं को, स्वयं उन्होंने नमक बनाया, यानी कि जो नमक अंग्रेज बनाते थे और उसको बहुत ही महंगे दामों पर बेचते थे, अब वो नमक हमारे भारतीय बनाएंगे तो कम से कम हमारे जो भारतीय जिनको कुछ भी नहीं मिल रहा था वो कम से कम नमक और चावल तो खा पाएंगे, यानी कि जिनके पास कुछ भी नहीं है वो नमक और रोटी तो खा पाएंगे। उनके लिए, उन भारतीयों के लिए वो नमक कम से कम महंगा नहीं होगा। इसके लिए गांधी जी ने नमक कानून को तोड़ा। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए, आपके एग्जाम में गोल मेज सम्मेलन पूछे जाते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से। तो हमने अभी पढ़ा सविनय अवज्ञा आंदोलन, और अब हम पढ़ेंगे, और उसके बाद हमने पढ़ा दांडी यात्रा और कानून तोड़ने की नीति, यानी कि दांडी यात्रा के अंतर्गत ही आता है। तो दोस्तों सविनय अवज्ञा आंदोलन में हमने देखा कि जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी उसने उन्नीस सौ उनतीस जो लाहौर का अधिवेशन हुआ था उसमें ये जान लिया था कि अब हमें हमारी स्वाधीनता के लिए लड़ाई लड़नी है, और गांधी जी ने भी ये ठान लिया था कि सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करेंगे। दोस्तों सविनय अवज्ञा, सविनय अवज्ञा का मतलब है हम, मतलब यहाँ पर गांधी जी की एक रणनीति थी शुरू से ही अहिंसा और सत्य, तो वो अपने इस मार्ग पर हमेशा से चलते आए थे और चल रहे थे। तो उन्होंने इसीलिए सविनय अवज्ञा यानी कि विनय के साथ और उनकी जो अवज्ञा यानी कि यहाँ पर उनकी आज्ञा का विनय के साथ उनकी जो आज्ञा है उसको टालेंगे। यहाँ पे हम कह सकते हैं कि यहाँ पर गांधी जी अपने विनय के साथ यानी कि वो अपने पोलाइटनेस के साथ अपने कार्य को अंजाम देंगे। वहाँ पर वो चूँकि दोस्तों शांति प्रिय व्यक्ति थे गांधी जी, तो उन्होंने अपने इस हथियार को बहुत बड़ा यानी कि मजबूत हथियार समझा। अब दोस्तों हम चलेंगे प्रथम गोल मेज सम्मेलन, जो कि आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। यहाँ पर देखिए प्रथम गोल मेज सम्मेलन नवंबर 1930 से लेकर जनवरी 1931 तक संपन्न हुआ था। तो दोस्तों लंदन में प्रथम गोल मेज सम्मेलन नवंबर 1930 ईस्वी में आयोजित किया गया, जिसमें देश के प्रमुख नेता शामिल नहीं हुए। तो दोस्तों इसमें क्या कारण था कि जो सविनय अवज्ञा आंदोलन हुआ था, इसी के विरोध में जब अंग्रेजों ने बहुत सारे लोगों को गिरफ्तार कर लिया था, यही रीजन था कि हमारे जो देश के बड़े नेता थे वो गोल मेज सम्मेलन में पार्टिसिपेट नहीं कर पाए थे। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखें इसी कारण अंततः यह बैठक निरर्थक साबित हुई, क्योंकि यहाँ पर हमारे देश के जो भी राजनेता थे वो शामिल नहीं हो पाए थे। तो दोस्तों यहाँ पर हमें हमारे देश से मतलब है कि हमारे देश के लोग कहीं भी जा रहे हैं उसको किस तरह से वहाँ पे पार्टिसिपेट कर रहे हैं किसी भी जनसभा में। तो यहाँ पे हमारे देश के जो लोग थे वो सविनय अवज्ञा आंदोलन कर रहे थे, उसकी वजह से वो गिरफ्तार थे, वो जेल में थे। तो यहाँ पर इसीलिए जब प्रथम गोल मेज सम्मेलन होता है तो हमारे देश के प्रमुख नेता शामिल नहीं हो पाते हैं, इसी कारण अंततः यह बैठक निरर्थक साबित हुई। आधिकारिक तौर पर जॉर्ज पंचम ने 12 नवंबर 1930 को इसका उद्घाटन किया था। क्लियर। और दोस्तों यहाँ पर हम देखें इसकी अध्यक्षता ब्रिटेन के प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड ने की थी। तो दोस्तों आपको बस यही ध्यान देना है कि इसमें जो हमारे देश के बड़े नेता थे वो शामिल नहीं हुए थे। और यहाँ पर ये जो शुरुआत होती है ये होती है दोस्तों 12 नवंबर 1930 को, और दोस्तों ये चलता है जनवरी 1931 तक। और दोस्तों यहाँ पर इसकी अध्यक्षता की थी ब्रिटेन के प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड ने। और अंग्रेजों द्वारा शासित भारत से सत्तावन राजनीतिक नेता और रियासतों से 16 प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे जो अंग्रेजों द्वारा शासित भारत से सत्तावन राजनीतिक नेताओं ने और रियासत से 16 प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। हालांकि जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और व्यापारिक नेता थे उन लोगों ने इस सम्मेलन में भाग नहीं लिया था। तो इसमें से कई नेता सविनय अवज्ञा आंदोलन में भाग लेने के कारण जेल में थे। तो दोस्तों यही रीजन था कि जो बड़े नेता थे वो इस सम्मेलन में भाग नहीं ले पाए थे। अब दोस्तों यहाँ पर हम देखें इसके बाद गांधी इरविन समझौता बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। प्रथम गोल में सम्मेलन हो या गांधी इरविन समझौता हो, ये जितने भी टॉपिक आप पढ़ रहे हैं ये अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के क्रांति के बाद के टॉपिक हैं और ये बहुत ही महत्वपूर्ण घटनाएं हैं दोस्तों, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति के बाद हमारे देश के लोगों में धार्मिक जागरूकता आई, क्योंकि अलग-अलग जो हम लोगों ने पढ़ा था, जो ब्रह्म समाज या आर्य समाज, इस तरह के जो भी धार्मिक संस्थाएं बनी थी, उनकी वजह से लोगों में एक उत्साह आ गया था कि किस तरह से हम अपने देश की धर्म और अपने देश की रक्षा किस तरह से करें, अपने देश के लोगों की सुरक्षा के साथ-साथ देश की संस्कृति, देश के साहित्य को किस तरह से बचाएं। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे गांधी इरविन समझौता। 25 जनवरी 1931 को गांधी जी तथा कांग्रेस के अन्य सभी प्रमुख नेता बिना शर्त कारावास से रिहा कर दिए गए। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखें 25 जनवरी 1931 को, चूंकि इसके पहले हम लोगों ने पढ़ा कि जनवरी 1931 तक जो प्रथम गोल में सम्मेलन चला था, तो दोस्तों यहाँ पर देखिए जनवरी लास्ट की बात हो रही है। 25 जनवरी 1931 को गांधी जी तथा कांग्रेस के अन्य सभी प्रमुख नेता बिना शर्त के कारावास से रिहा कर दिए गए। कांग्रेस कार्यकारिणी समिति ने गांधी जी को वायसराय से चर्चा करने के लिए अधिकृत किया, यानी कि अब कांग्रेस की जो कार्यकारिणी सभा थी उन्होंने ये डिसाइड किया कि गांधी जी वायसराय से चर्चा के लिए जाएंगे और तत्पश्चात 17 फरवरी यानी कि इसके बाद 17 फरवरी 1931 को गांधी जी भारत के तत्कालीन वायसराय लॉर्ड इरविन से भेंट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए लॉर्ड इरविन से गांधी जी भेंट करते हैं और उसके बाद बातचीत 15 दिनों तक चलती है और जो भी बातचीत होती है उसके बाद दोस्तों क्या हल निकलता है वो हम आगे देखेंगे। और दोस्तों यहाँ पर देखिए इसके परिणाम स्वरूप 13 मार्च 1931 को एक समझौता हुआ जिसे गांधी इरविन समझौता कहा जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे कि 15 दिन के बाद यानी कि 15 दिन लगातार वार्ता होने के बाद समझौता होता है। आगे हम देखेंगे इस समझौते ने कांग्रेस की स्थिति को सरकार के बराबर कर दिया था। अब दोस्तों चूंकि गांधी जी जो थे वो उस समय एक नेतृत्वकर्ता के रूप में, कांग्रेस का नेतृत्वकर्ता के रूप में वहाँ के वायसराय थे भारत के, उनसे अपना पक्ष रखते हैं। तो यहाँ पर कांग्रेस जो है वो सरकार के समतुल्य हो चुकी है, चूंकि एक तरफ तो अंग्रेजी सरकार है और दूसरी तरफ कांग्रेस है। तो इस समझौते में सरकार की ओर से लॉर्ड इरविन इस बात पर सहमत हुए। तो दोस्तों यहाँ पर एक बार हम नज़र डालते हैं कि क्या-क्या समझौता हुए थे। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए हिंसात्मक अपराधियों के अतिरिक्त सभी राजनीतिक कैदियों को छोड़ दिया जाए, यानी कि जो भी भारतीय कैदी थे अगर वो हिंसात्मक नहीं है तो उनको छोड़ दिया जाए, यानी कि हिंसात्मक कैदियों के अलावा जो भी भारतीय राजनीतिक कैदी हैं उनको छोड़ दिया जाए। और दूसरा था कि अपहरण की संपत्ति वापस कर दी जाए, यानी कि भारतीयों से अंग्रेजी सरकार द्वारा ली गई संपत्ति थी, अपहरण की गई थी, उसको अंग्रेजी सरकार भारतीयों को वापस कर दे और विभिन्न प्रकार के जुर्माना की वसूली को भी स्थगित कर दिया जाए। जो भी भारतीयों के ऊपर जुर्माने लगाए गए थे उसको भी स्थगित कर दिया जाए। दोस्तों उसके बाद आपातकालीन अध्यादेशों को भी वापस ले लिया जाए। जो भी आपातकालीन अध्यादेश लगाए गए थे भारत के ऊपर वो भी वापस ले लिए जाएं। और दोस्तों इसके अलावा दो ऐसी शर्तें थी जो अंग्रेजी सरकार ने नहीं मानी थी, तो वो क्या क्या थी, यानी कि वायसराय ने गांधी जी के निम्न दो मांगे अस्वीकार कर दी थी। पहली क्या थी कि पुलिस जातियों की जांच कराई जाए। जो भी पुलिस जो भी पुलिस जातियां हुई हैं, यानी कि जो भी अंग्रेजी पुलिस है जिसने भारतीयों के ऊपर जुर्म ढाए हैं, जिसने गलत तरीके से भारतीयों को शोषित किया है, कह सकते हैं उनका शोषण किया है, उनके उस शोषण की जांच हो, इस मांग को भी नहीं माना गया। और दूसरी मांग थी दोस्तों, भगत सिंह तथा उनके साथियों को फांसी की सजा माफ कर दी जाए। तो ये दोनों मांग को इरविन के द्वारा जो समझौता हुआ था, गांधी इरविन समझौता, इन दोनों मांगों को अस्वीकार कर दिया जाता है। बाकी जो इसके पहले हम लोग पढ़े वो मांगे स्वीकार कर ली जाती हैं। क्लियर? अब दोस्तों हम लोग देखेंगे द्वितीय गोलमेज सम्मेलन। दोस्तों देखिए यहाँ पर आप ये ध्यान रखिएगा कि जो भी चीज़ें पढ़ाई जा रही हैं वो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ाई जा रही हैं और उतना ही पढ़ाया जा रहा है जितना आपके लिए पर्याप्त हो। और दोस्तों यहाँ पर वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए आगे देखते हैं द्वितीय गोलमेज सम्मेलन। दोस्तों इसमें जो भी चीज़ें आप पढ़ रहे हैं उसको कंसंट्रेट होकर के पढ़िएगा। और हमारे जिन भी भाई बहनों ने टारगेट यूपीटेट सीटेट ऐप नहीं डाउनलोड किया है वो लोग डाउनलोड करके आपका अध्याय नंबर वन कंप्लीट हो गया, उसका टेस्ट दे दीजिए। तो चलिए आगे देखते हैं द्वितीय गोलमेज सम्मेलन। दोस्तों यहाँ पर देखिए द्वितीय गोलमेज सम्मेलन का आयोजन 7 सितंबर से 1 दिसंबर 1931 तक हुआ। और इस सम्मेलन की सबसे खास बात यह रही कि इसमें महात्मा गांधी ने कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि के रूप में भाग लिया था। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखें ये सम्मेलन कब हुआ था? ये सम्मेलन हुआ था 7 सितंबर से 1 दिसंबर 1931 तक। और दोस्तों इसकी सबसे खास बात ये थी कि गांधी जी कांग्रेस की तरफ से, यानी कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो कि अब भारत में अंग्रेजी सरकार के समतुल्य हो चुकी थी, उस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि के रूप में गांधी जी इस गोलमेज सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए गए थे। और दोस्तों गांधी जी 12 सितंबर को एसएस राजपुताना नामक जहाज से वहाँ पर पहुँचे। यहाँ पर देखिए, यहाँ पे ये आप सही कर लीजिएगा, वहाँ पर पहुँचे, वहाँ पर पहुँचे और इस सम्मेलन में वे कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि थे। आगे हम देखें दोस्तों, एनी बेसेंट एवं मदन मोहन मालवीय व्यक्तिगत रूप से इंग्लैंड गए थे। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, इस सम्मेलन में भाग लेने के लिए एनी बेसेंट, श्रीमती एनी बेसेंट और मदन मोहन मालवीय, ये दो ऐसे व्यक्ति थे जो कि व्यक्तिगत खर्चे पे, यानी कि ये स्वयं के खर्चे पे इस गोलमेज सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए गए थे। यानी कि इनके वहाँ जाने के लिए किसी भी तरह का सरकारी खर्चा इनको नहीं वहन किया गया था, बल्कि ये स्वयं के खर्चे पे लंदन गए थे इस गोलमेज सम्मेलन में हिस्सा लेने। क्लियर दोस्तों, यहाँ पर हम देखें, एनी बेसेंट ने सम्मेलन में शामिल होकर के भारतीय महिलाओं का प्रतिनिधित्व किया और द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में कुल 21 लोगों ने भाग लिया था। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखें, जब ये श्रीमती एनी बेसेंट वहाँ पहुँचती हैं तो यहाँ वहाँ पर ये भारतीय जो भी महिलाएं थीं उनका इन्होंने प्रतिनिधित्व किया और यहाँ पर हम देखें तो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में कुल 21 लोगों ने भाग लिया था। क्लियर? तो दोस्तों आज का देखिए ये वीडियो यहीं पे समाप्त होता है और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे पूना पैक्ट। तो आशा करती हूँ कि आपको सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो एक लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। और दोस्तों आपके लिए वीडियो बनाना बहुत ही मुश्किल, यानी कि बहुत ही बड़ा टास्क रहता है मेरे लिए, फिर भी मैं आपके लिए हमेशा कोशिश करती हूँ कि डेली एक वीडियोज लेके ज़रूर आऊँ। और दोस्तों इसी तरह से आप अपनी मेहनत जारी रखिए दोस्तों, और ये वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और कमेंट के माध्यम से हमें ज़रूर बताइएगा कि हमारा ये प्रयास आपको कैसा लगता है। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे हमारे सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आपके लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में सारे वीडियोज़ की लिंक प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और जो चैनल है उसके भी प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसमें भी आपको लिंक अवेलेबल है। और इसके अलावा दोस्तों Telegram channel TargetTeacherJob पर भी ये सारे लिंक आपको अवेलेबल हैं। तो आपको जहां से भी सुविधा हो आप वहां से अपनी स्टडी करिए। अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए, अपने आसपास सफाई रखिए। हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।